आल राइट गाईज आज हम लोग दुबारा से खिलने जा रहे हैं कार फॉर सेल और लास एपिशोड में यहाँ पे मैंने बहुत सारी कार खर दे थी अपने गैरेज के लिए बोले तो चार पांच कार एकडम भर लिया था सूपर कार से उनको मोडिफाइड किया था और अपन अपनी स्पीड के लिए जान जाता है तो फुल यहाँ पे स्पीड पर हम लोग चलार है अपने केलार है मैकलरेनगों को 100 टप चुका है 110 टप चुका है 120 टप चुका है 130 टप चुका है ओ भाई साब 140 टप आ दिया मैंने बट गाईस रोड सीधा नहीं है जिसके कारण 500 नहीं टप पाया लेकिन काईस क्या ही स्पीड मैंने धढ़ाया है देख सत्योगार पुरा डैमेज हो चुका है तो सबसे पहले इस कार का हम लोग को मोडिफाई करना पड़ेगा इसको एकदम धोना होना पड़ेगा इसमें तेल वेल डलवाना पड़ेगा तो हम लोग आ चुके है रिपेर शॉप पे और चलो गाइस बिना देरी किये वे हम लोग यहाँ पे रिपेर कर लेते है फ्यूल डलवा लेते है मोडिफाई करवा लेते है और इसका लाल कलर मेरे को नई जच रहा है तो मैं इसका कलर भी चेंज वेंच करने वाला हूँ तो सबसे पहले इसको मैं गराज में सिफ्ट कर देता हूँ ठीक है यहाँ पे मैं गराज में ले आ गया हूँ और यहाँ पे मैंने फ्यूल उल्ट डलवा ही दिया है तो अब इसका कलर हम लोग चेंज करेंगे आप लोगो कैसा कलर पसंद आता है कार्स में तो आप लोग बताना कमेंट सेक्षन में कमेंट करके और देखो गाइस फानली मैंने यहाँ पे कलर कर दिया है वाइलेट कलर कर दिया है मैंने और परपल है कि वाइलेट है पदा नहीं बर याईस देख सेकते हो गाइस मैंने अपने कार्स में इतना सारा कार्स को ठूश दिया है लास्ट टाइम हमने सिर्फ चारी कार यहां पे रखा था गैरेज में लेकिन बीच में मैंने चार-पांच कार और खड़ी लिया बोले तो BMW, Mercedes ठीक है तो और Audi यहां पे करके उनको मोडिफाई करके कैरेज में लगा दिया है उनको एकदम कार्स यहां पे मैंने अच्छा से रख दिया है यह हो गया आपका साथ यह फॉर्ड है हाँ फॉर्ड है यह तो इसको अभी हम लोग मोडिफाई करेंगे और देखो गाईस तीन-चार कार्स और भी गैरेज से हट करके मैंने अपने दूरा पे लगाया हुआ हूँ ठीक है तो इसमें से जो जो अच्छा मेरे को लगेगा मोडिफाई अच्छा से कडाऊंगा और गैरेज में उनको लगा दूँगा और देखो गाईस हम लोग यहां पे आ चुके और यह गाना सुनते रहता है भाई सबसे अच्छी बात इस गेम की यह है कि यह गाना बहुत मस्त है ठीक है तो आपको भी पसंद है तो आप बताना और देखो गाईस इसको मैंने मोडिफाई करा दिया है वाइट कलर का वाइट ही कलर मैंने रखा है और इसका जो वील्स है उसको मैंने यलो रख दिया है क्योंकि यलो वाइट पे थुरा सा जच रहा है तो इसलिए मैंने इसका कार को यलो रख दिया है अब हम लोग इसको लगा देते अपने गेरेज में और देखो गाईस चार चार आठ आठ कार का यहाँ पे मैंने कलेक्शन अपनी गेरेज में भर दिया है पीवी शॉप पे देखो 1,2,3,4,5,6,7,8 और अभी भी जगा खाली ये बीच में दो कार्स अभी भी फिट हो सकती है तो दो कार्स मैं अच्छा से भरने वाला हूँ तो देखो गाईस मैं तो कार मार्केट में आई गया हूँ लेकिन भाई कार मार्केट में मेरे को वैसा कार्स नहीं मिला जैसे मेरे को चाहिए कार मार्केट में टटी टटी कार मिला जो कि मैंने खड़ी चुका हूँ तो यहां पर ट्राइ करेंगे वैसा कार खड़ीदने का जो कि मैं नहीं खरदा हूं और कंपनी भी अलग हो यह Toyota है Toyota I think मेरे पास नहीं है Toyota मेरे पास नहीं है तो यह कार मैं खर दूँगा और इसको मोडिफाइ कर दूँगा क्योंकि Toyota का मेरे पास अभी कोई भी कार कलेक्शन में नहीं है और यह साथ मैकलरेन है दिखने में तो वही लग रहा है वाइट मैकलरेन है यह तो मैंने खरीद रखा है वैसे देखते है मोडल चेंज है क्या मोडल तो मुझे चेंज लग रहा है चलो देखते है इसका इंटरफेस information मैकलरेन P1 है और मोडल चेंज है तो खरीद लेंगे एक और मैकलरेन खरीद लेंगे दो-दो मैकलरेन रखेंगे और यह Supra है क्या नहीं भाई यह भी Toyota है भाई मुझे लगाता है यह Supra है क्योंकि ऊपर से मुझे देखने में Supra लग रहा था और और कोई कार नहीं है बाई तो चलो गाइस हम लोग यह वाला कार तो योटा कहड़ीद लेते हैं 1995 का मोडल है वोपी नी चैट 56,000 का देरा है तो बीना देरी किये हैं हम लोग यहाँ पर 56,000 डॉलर का खड़ीद चुके है तो योटा और ये कार हम लोग की हो चुकी है और हम यहाँ पर करने वाले इस कार के साथ स्पीड टेस्ट दो सलेंसर इस कार का और इतना जल्दी गाईस 50 किलोमेटर धर लिया है क्या ही ड्रिफ्ट मारा है भाई यह मेरे को सूपरा का यादिल आ रहा है पता नहीं और देखो हम लोग का कार मार्केट में आ गया है हम लोग का कार शॉप और वहाँ पर मैंने अल्रेडी बहुत सारे कार रखी है तो यह भी नया कलेक्शन में हम लोग का सामिल होने वाला है और स्पीड देखो आप लोग भाई स्पीड देखो 124 टप टप हाँ 124 टो टप गया था और कार डैमेज भाई लगता है मेरे को इस पर भी पैसा फुगना पड़ेगा मोडिफाई उडिफाई करना पड़ेगा तो चिंता की कोई बात नहीं है यहां पर हम लोग आ गया है मोडिफाई शॉप में और यह कान में अभी भी हेड़फोन लगाए हुआ है इसका कान वान से खून नहीं निकलता है क्या एतना हेड़फोन में गान लगए सुनता है भाई हमसे तो पॉषिवल नहीं होता है अगर आपका यहां पर कैपसिटी है तो आप बताना जरूर और भाई इसको हम एकदम छपडी लुक देंगे जिहां दोस्तों देख सकते हो गाइस बॉड़ी एकदम छपडी वाला और वील एकदम छपडी वाला देख सकते हो भाई टोयोटा को मैंने छपडी बना दिया है और देखो वाला जो मैकलरीन था ना उसको मैं फाइनली पर्चेस करके यहां पे उसको भी छपडी करके यहां पे लगा दिया हूँ वो भी देखो वो जो परपल आपको दिख रहा है ना वो भी मैकलरीन है और य यहाँ पे मैं सब कुछ एकदम फिक्स कर दिया हूँ यहाँ पे देखो हम लोग का गैरेज एकदम एकदम पॉर्फेक्ट बन चुका है क्या ही लग रहा है भाई डिफरेंट डिफरेंट्स कंपोनी के कार्स मैं यहाँ ला करके खड़ा कर दिया हूँ बोले तो मैंने सूपर स्कार का भंडारा लगा दिया है जो कि मैंने आपको यहाँ पे पिछले वीडियो में बताया था जुद्धे के कलर से मैच करनी है मेरी गारी जो कलर का मेरा जुद्धा होगा उस कलर का मैं गारी से गुमूँँगा देख सकते हो गाइस मेरे पास हड़ एक कंपनी की कार है हाँ अभी भी मैं जानता हूँ कि दो तीन कार्स ऐसी होगी जो छूट गई होगी यहाँ पर देखो जैसे कि इसको मैं आपको चिक कराता हूँ Lamborghini Aventador Lamborghini Aventador है यह और इसका आप लोग देखो 2020 का मोडल है और यह हमारा अपना एंड्यू टिट का बुगाटी चिरॉन ओपी दी चैट वाला यहाँ पे आप लोग कंप्री देखो और अलग-अलग कार्स है ठीक है अलग-अलग सूपर कार्स है और देखो यह है आपका Mercedes अच्छा यह Mercedes है और देखते ही देखते है रात हो गई भाई ओपी दी चैट भाई यह इन्वारमेंट मेरे को पसंद है और यह पूरा ठेला लाल है ओडी है देखो ओडी को मैंने पूरा लाल कर दिया है और यहाँ पे हमारे McLaren भाई साहब McLaren P1 ओपी दी चैट 2014 का मोडल है भाई सबसे मस्त गारी तो मेरे को यही लग रही है क्योंकि इसका कलर भी एकदम मस्त है और कलर के साथ-साथ इसका यहाँ पे मैंने मोडिफार डूफाई सब कुछ करा दिया है यहाँ पे आप देखो Ford है ठीक है Ford है ओके और आगे हम लोग चलते है यहाँ पे आपका Audi होना चाहिए नहीं नहीं यह BMW है ठीक है यहाँ पे आप लोग देखो BMW है 2019 का मोडल है और यहाँ पे अपना Dominic Torato का का कार जिहां दोस्तो Dodge भाई साब Dodge ठीक है इसका भी यहाँ पे Speed Test मैंने किया है पिसले वीडियो में और यह तो हमारा भाई McLaren है और यह तो भाई Toyota है ठीक है देखो Toyota 1995 का मोडल यहाँ पे McLaren P1 दो-दो McLaren मैंने खड़ीदा है तो हम लोग का यहाँ पे पूरा जो car collection है वो complete एक तरीके से हो गया हुआ है और अभी मैं इसको बीचना स्टार्ट करूँगा और लेकिन उससे पहले गाईस देखो उधर साइड भी हम लोग का car बहुत साड़ा है और गाईस मैंने यहाँ पे एक चीज सोचा है हड़े एक सूपर कार्स का मैं यहाँ पे engine on करूँगा और light on करूँगा और आपको midnight में जीवा दोस्तों environment एकदम night का है ना तो night में एकदम आपको engine का sound सुनाओंगा हर एक गारी का देखो guys एक करके मैंने हर एक car का यहाँ पे सब कुछ का engine खोल रहा हूँ और आपको engine का आवाज सुनाओंगा सुन सकते हो आप लोग को सुनाई दे रहा होगा थोड़ा थोड़ा and देखो guys सब का मैंने यहाँ पे open कर दिया है engine और engine का आप लोग आवाज सुनो और इनका headlight में on कर देता हूँ क्या ही मस्त लग रहा है भाई सुनो आप लोग and गाईज आप लोग को यह engines की sound कैसा लगा आप लोग कमेंट सिक्स में बताना and जो भी बंदे सब्सक्राइब नहीं किये है न तो भाई देखो याद new new games आते रहेगी तो आप लोग सब्सक्राइब करो चैनल को घंटी कॉल पे सेट करो and यहाँ पे आप लोग देख सकते हो guys जितना भी मेरा यहाँ पे सूपर कार्स है न उन सब को मैं यहाँ पे सेल पे लगा देता हूं जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखो टोयर्टा हो गया McLaren का दोनों कार्ड हो गया सूपरा हो गया सूपरा तो भाई मेरे को मिला नहीं भाई अब देखो गया इन सब सूपर कार्स को मैं बेच करके पैसा कमाने वाला हूं उस पैसे से अम लोग एक नया बंगला खर देंगे बुले तो एक नया सोडूंग खर देंगे और यहाँ पे देखो guys Ford है मेरे पास Ford का मैं यहाँ पे पैसा वैसा लगा देता हूं सबका जितना भी मेरा सूपर कार्स है न शबको मैं यहाँ पे एकदम प्राइस पे लगाने वाला हूं 30,000 डॉलर जादा करके इन सबी को मैं सेल करने वाला हूं अभी रात का टाइम है इसलिए कस्टमर नहीं आ रहे है तो सबसे पहले हम लोग को दिन में आना पड़ेगा और अभी हम लोग को जा करके अराम करना पड़ेगा अब हम लोग जा रहे हैं अपने container में हाँ container में जा करके हम लोग को सोना पड़ेगा और सोने के बाद यहाँ पे automatically जब दिन हो जाएगा ना तब हम लोग को आ करके अपने office में बैठना पड़ेगा देखो guys अभी हम लोग गड़ी बे उतना जादे पैसा नहीं है तो हम लोग को एक छोटे से container में रात गुजारनी पर रही है बट guys एक दिन हम लोग यहाँ पे बहुत बड़ा बंगला खट देंगे और देखो guys यहाँ पे सुबा हो चुकी है हम लोग अपने container से बाहर निकलेंगे और सबसे पहले जाएंगे office और देखते है भाई office क्या हाल चाल है क्या वहाँ पे customer आय के नहीं आये मेरे supercars खर देगा कोई या फिर नहीं खर देगा वो तो देखने के बाद ही पता चलेगा वैसे आपको पसंद दाड़ा है तो like कर देना ओ देखो भाई साब भीर कितना जादे भीर है भाई इतने जादे supercars पर इतना जादा भीर और उदर का तो card मैंने यहाँ पर selling में नहीं लगा याँए याड यह सब cards को मैंने selling में लगाया मैंने सिर्फ supercars को selling में लगाया है और देखो भाई हम लोग का swap पर और उस कार का प्राइस मैं देखूंगा और कार को ले लूँगा तो चलो गाईस सबसे पहले जो हम लोग के ओफिस में आया है अपना कार बेशने उससे बात करते है और यह जेंटल मैन है यह कौन सा गारी है भाई मस्टबेच लैंसर मस्टेंग मस्टेंग यह मस्टेंग है क् एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग बताना चलो गाईस पता नहीं कोई भी कार है उसे फड़क नहीं पड़ता है तो हम लोग बाई कर लिए भाई 40,000 डॉलर का अप्रॉक्स दे रहा था एंड भाई लोग आप एक बार भीर तो देखो बाई कितना जादे का पर कार्ज को सेल करते हैं एंड अर्निंग करते हैं देखो गाईस यहां पर पहली कार में बेचने जाड़ों मर्सडीज जो कि यहां पर मेरे को प्राइस ओपर होड़ा है डेर्लाग का एंड इसको मैंने खरता था एक लाग 30,000 में तो इस पर हम लोग थुरा सा मोल भाव कर खुझाब कर पहला कार सेल हो गया और उस पर मैंने अर्छ तिंख 30,000 कमाया एक कार से और यह भूतनी का कितना कम प्राइस दे रहा था या अठा अर्टी पे याड ची बहुत इने बाहcamera मेरे को 60 में मैंने खरदा 8岛 LE Перв बेस नुक या तबभी मेरे को 20,000 का यार कार्ड भी नहीं है थोरा सा मोल बाउ करके देखता हूं नबबे नबबे नहीं अंठ ओ भाई साब भाई मैंने तो ऐसे ही में लिख दिया था तीसा डॉलर में को मिड़े प्रॉफिट हो गया भाई साब खतरनाक सी न भाई एकदम लगता है यार सूपर डिच बंदे लोग आ रहे है और यह देखो भाई यह कितना का भिक्रा है इसको छपडी लुक मैंने दे दिया है देखो देखो छपडी लुक है इसको मैंने खरदा फिर 80 करके देखो एक सेड़िक दुक जाओ 80 करके देखता हूं भाई 80 में भी नहीं ल रहा है ची बाई 75 करके देखो नई यह कोण है भाई भिकारी आ लगडिए लगग़ डैको एतना कम मैंने कर दिया तब with 22 मिलेगा नहीं यह लग़ड़ाह चोनू आदमी है इसके पास कमाल वाल है नहीं हर्ट भाई हर्ट तेरे को मैं नहीं बेचूँँगा कोई और कार देखते है भाई मेखलेर्एन को मैं सबसे लास में बेचूँँगा देख सकते हो रिच रिच बंद आया है कार को लेने बुरो BMW नोग तो केतना दे रहा है 1,40,000,000 में मैंने खरदा और ये साला दे रहा है 1,60,000 में मेरे को 20,000 का profit 36,000 में Dodge खरदा पचासान में दे रहा है भाई हट जा भाई ऐसे ऐसे भिकारी बंदे भी आ गया भाई पता नहीं गाईज अच्छे price दो कम से कम हरेक कार पे और चलो गाईज Dodge कम लोग 60,000 ओ भाई साब इस पे भी 60,000 में खड़ी लिया सही है भाई पूरा आदान प्रदान जो है ना भाई कार का मैंने ऐसी रख दी है जैसे यहाँ पे टपड़ी पे चाय मिलता है लो लाव 5 रुपया लो चाय की गिलास लोव 5 रुपया लो चाय की गिलास एंड फॉर्ड भाई मेरे को केतना में दे रहा है 75,000 में मैंने खड़ दा है भाई यही एक लाख में बिकेगा नहीं नहीं बिकेगा कोई बात नहीं भाई इसको मैं 99 देखके देखता हूँ यह ओ बाई साब 75 में भी दे दिया गाईज एंड मेरे पास अब सिर्फ पांच गारी ही बची है ओ पी दी चैड भाई डॉज तो मेरे पास है इसलिए डॉज को मैंने लिया नहीं वो डॉज बिचने आया था भाई और देखो एक दो तीन चार पांच टोटल नंबर ओफ कार्स मेरे पास माच है और यह फॉड को भी हम लोग सेल कर देते है 73 में मैंने खरदा है और यह 93 दे रही है 93 दे रही है तो यह अच्छा बात है इसको मैं एक लाख मांग के देखता हूँ एक लाख मैंने दे रही है चल निकल निकल भाई यह उतना हम लोग को नहीं है भाई यह 93 में दे रहा है तो इसको हम लोग कितना 99 या फिर 96 96 ओपी नहीं चैड भाई अब बचा है मेरे पास सिर्फ 4 गारी 4 सूपर कार्स बचा है Lamborghini, Aventador, Bugatti, Chiron McLaren P1 और उधर भी McLaren P1 है लेकिन दोनों का year जो है ना model वो change है model change नहीं है बस year change है भाई तो आज का यह काम हम लोग बहुत महनत से किये और देखो गाईस अभी भी मेरे पास बहुत साड़ी कार्स बची है जो कि मैंने अपने गैरेट से साइड में लगा के रखी है देखो एक, दो, तीन, चार, चार काड़ी यहां पे है और भी दो, तीन गाड़ी मेरा वहीं पे है कार मार्केट में ही मैंने खरीद के रखा हुआ है लेकिन गाईस वो सब कार इतना सूपर कार नहीं थी और देखते ही देखते रात हो गई है और जेतना भी मेरे बायर्स थे न वो सब चले गए because night होड़ा है and guys मैंने सोचा है न कि यहां पे हम लोग अपना जो यहां पे module है न, अपना सौप का चाहे वो outer हो, चाहे वो inner हो सब कुछ चेंज करने वाल है देख सकते हो guys, sofa को मैंने यहां पे नया सोफा खड़ीद लिया है, table यहां पे मैंने नया खड़ीद लिया है cheer मैंने नया खड़ीद लिया है और एक और cushion motion लगा दिया है plant उलांट सब लगा दिया है उपर जो खपड़ा वाला हम लोग अच्छात है न उसको भी अभी मैं चेंज करने वाला हूँ इंडोर का बाड़ी है, देख सकते हो guys flat को एकदम मैंने प्लास्तर रास्तर कर दिया है और भाई क्या ही लग रहा है देखो पैसा हो तो यार क्या कुछ नहीं किया जा सकता open the chat, यहां पे सब कुछ मैंने कर दिया है और सबसे महंगा वाला मैंने खरीद लिया है आपको अगर खरीदना है तो आप लोग comment 6 में बता सकते हो और अभी तक कैसा जाड़ा है आप लोग like करो और चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर दो चैनल को और देखो guys अभी तो रात का time है और जितना भी हम लोग का super cars बचा है उसको मैं बेचूंगा देख सकते हो guys दिन हो चुकी है अब हम लोग चलते हैं यहाँ पर अपने car shop पे और देखते हैं guys जो भी मैंने changes किया है न क्या वहाँ पे changes apply हुए कि नहीं बिना देरी किये हुए हम लोग चलते अपने office और भाई साब मैंने बहुत पैसा खर्च किया है अपने office पे चलो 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 ओपी guys आज कहूं मैं अपने office और देखो यह भी एक car for sale का है मतलब वो rent के लिए इस्तेमाल हो सकता है तो वो भी मैं आने वाले time में खड़ीद लूँगा और देख सकते हो guys मैंने यहाँ पे सबसे highest वाला भाई क्या ही लग रहा है क्या आपने देखा देख सकते हो guys कितना बड़ा garage है इसमें तो यार 1000 से plus गाड़ी अट सकती है और देखो guys मेरे पास जो जो cards थी ना वो सब लगी भी है और देखो भाई मैं अंदर से आपको चल करके दिखाता हूँ कि अब मेरा shop बोले तो office कैसा लग रहा है प्रीमियम लुक दे दिया है मैंने इसको देखो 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 एकदम सीशा विशा लगा दिया है ओपी भाई क्या ही लगड़ा है यहाँ पे एक desk होना चाहिए computer यहाँ पे होना चाहिए और हम लोग का अंदर बैठने का इंतिजाम हुआ हुआ है टेवल देखो, मैट देखो, उपर देखो, नीचे देखो, दाय देखो, बाएं देखो ओपी ली चैत और ये देखो guys टोटल कार्स मेरे पास था ठार टोटल मैंने तोल्ड गया मतलब Spl。18 मैं से 6 कार्स मैंने तोल्ड किया हमारे ओपीली चैट भाई देखो मैंने जो लुक दिया न वो परफेक्ट तो है ये बात तो मैं मानता हूं और पीछे अम लोग का यहां पर आउट डोर है देखो उपर से कैसा लगड़ा है उपर एक स्टेयर होना चाहिए तो उपर भी गारी का अम लोग शोडूम एकदम अ 2013 एंड 2014 का मोडल एंड अपना लास्ट बट नॉट द लिस्ट लैंबरगीनी एवेंचे डॉर ओपी इंदी चैट ये चाड़ो कार्ज को सूपर कार्ज को मैं अगले एपिशोड में सेल करने वाला हूं तो अगले एपिशोड बिल्कुल भी मिस मत करना और ये एपिशोड देख सकते हो यहां पर लिंक आड़ा होगा तो प्लेस करो और देखो टाटा